क्या आपको मालूम है आप अपने जन्म के महीने से भी आप अपने भविष्य के बारे में जान सकते हो और ये जान सकते हो आपके वर्तमान में क्या है और भविष्य में क्या रहेगा। नमस्कार, मैं astrologer, numerologist, vastu consultant Sarita Gupta आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बहुत से लोग होते हैं जिनको अपनी जन्म तारीख नहीं मालूम, साल नहीं मालूम, बट कईयों को महीना मालूम है या फिर साल मालूम है, महीना मालूम है, परंतु डेट नहीं मालूम। तो वो भी अपने लिए भविष्य को जानने के लिए उतना ही उत्सुक रहते हैं जिनको अपनी जन्म तारीख मालूम है। तो कैसे जाने? तो जानेंगे महीनों के द्वारा, यानी जिस मंथ में आपका जन्म हुआ है। आज मैं बात कर रही हूँ इस मंथ सीरीज़ में मार्च महीने में जन्मे व्यक्ति। मार्च महीने में जन्मे व्यक्ति का कैसा भविष्य होता है, उनके वर्तमान में क्या लिखा है, कौन से रंग, कौन से अंक, कौन सी दिशा, कौन सा करियर, आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, साथ में उपाय के टिप्स भी दूंगी ताकि आपको अगर कोई परेशानी आ रही है जीवन में तो आपको क्या करना चाहिए सलाह के तौर पे। मार्च में जन्मे व्यक्ति शांत स्वभाव के और कोमल हृदय के स्वामी होते हैं और साथ ही ये परिश्रमी तो होते हैं, बातचीत में भी बहुत ही कलाकार टाइप के होते हैं, यानी कि दूसरों की से बातचीत करने में फटाफट से घुल मिल जाते हैं और दूसरों का सत्कार बहुत अच्छे तरीके से करते हैं। और साथ ही अगर इनको अपने कार्य को बार बार करना पड़े तो इनको कोई बोझ नहीं लगता और अपने काम को ही निपटा करके ही अपने आप को शांति लेते हैं, यानी अपने काम से प्रेम करते हैं। साथ ही ये अपने जीवन में जो भी काम करते हैं उसको बहुत लगन, मेहनत और क्रिएटिविटी, यानी एक ही काम को कई तरीक़ों से करने का भी जो है इनका योग रहता है, यानी कई तरीके से इस काम को कर पाते हैं और जीवन में सफलता इनको प्राप्त होती है। पर कई बार क्या होता है, बहुत ज़्यादा बात को क्रिएटिव करने के चक्कर में कई बार इनके विचारों में परिवर्तन हो जाता है या शीघ्रता से लक्ष्य में पहुंचना चाहते हैं तो उनको कई बार दिक्कत आ जाती है। लोगों से मिलना जुलना बहुत पसंद आता है, साथ ही ये प्रकृति से बहुत लगाव है और एडवेंचर इनको बहुत पसंद आता है। अपने घूमने फिरने के मौके को कभी नहीं छोड़ते, जहाँ घूमने जाने का मौका मिले वहाँ पे जो है ये घूमने का प्रोग्राम फट से बना लेते हैं, झटपट से तैयारी कर लेते हैं और झटपट से चले जाते हैं और बेहतर तरीके से घूमना फिरना एक अच्छे तरीके से कर पाते हैं। इंट्यूशन पावर इनकी बहुत स्ट्रांग होती है, किसी भी आने वाली घटना का पहले से पता लगा लेते हैं कि वो घटना घटने वाली है या किसी भी अप्रिय या प्रिय दोनों घटनाओं को इनको अच्छे से पता चल जाता है। साथ ही इनको ये पता लग जाता है कि ये व्यक्ति सामने वाला इनके लिए अच्छे विचार नहीं रखता या सामने वाला व्यक्ति इनको पसंद नहीं करता या इनकी बातों को किसी को शेयर कर देगा, इनकी, इनके राज को किसी को सामने उजागर कर देगा, तो ये बहुत जल्दी इस व्यक्ति से जो है अपना जो है पत्ता कट कर लेते हैं, यानी उस व्यक्ति से बातचीत बंद कर देते हैं या बहुत सीमित तरीके से उस बात उस व्यक्ति से बातचीत करते हैं, यानी उससे मिलने जुलने के अवसर जो है कम कर देते हैं।
अब प्यार की बात करें, जिसको पसंद करते हैं उसके ऊपर पूरी तरह से जो है फ़िदा रहते हैं, यानी अपनी पसंद के आगे ये नहीं है कि रोज़ रोज़ पसंद बदलते हैं, यानी जिसको प्यार करते हैं, जिसको पसंद करते हैं, उसके साथ जीवन भर साथ बिताने का वादा करते हैं। अपने लाइफ पार्टनर के प्रति वफादार होते हैं, उसकी छोटी से छोटी ज़रूरतों का ख्याल रखते हैं, उसके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलना इनको बहुत पसंद आता है। साथ ही अपने पार्टनर के अगर ये चेहरे पे खुशी ले आते हैं तो इनको लगता है इनका दिन बन गया, यानी कि अपने से ज़्यादा केयर इनको अपने पार्टनर की होती है। भाई बहनों की बात करें तो भाई बहनों का भी बहुत ख्याल रखते हैं, परिवार में माता पिता का सम्मान करते हैं और ये एक रिस्पेक्टफुल पर्सनालिटी की तरह जो है परिवार में जाने जाते हैं और समाज में जाने जाते हैं। अब इनकी आर्थिक स्थिति की बात कर लेते हैं। तो आर्थिक स्थिति इनकी बेहतर होती है, धन के साधन जो है इनके बनते रहते हैं, अपने धन के साथ साथ में धन आता भी है और धन में का जो खर्चे हैं इनके खर्चों में कमी नहीं होती और धन कहीं ना कहीं से इनके पास आ जाता है। यानी कहीं तो बहुत ज़्यादा सेविंग नहीं है, परंतु इनको कोई भी कार्य इनका अटकता नहीं है। धन के स्रोत, आय के स्रोत कहीं ना कहीं इनके बन जाते हैं। इनको बस ये ध्यान रखना चाहिए कि अपना जो पैसा है उधार ना दे के अपने पैसे को अगर इन्वेस्ट करना है बैंक में, एफडी में, प्रॉपर्टी में या फिर म्यूचुअल फंड में जो है ये अपना पैसा जो है सेव कर सकते हैं। कोशिश करें कि किसी को उधार, रिश्तेदार वगैरह को कोई बहुत ज़रूरत है तो वो ये समझ के दें कि वो पैसा मैंने उसको दे दिया, यानी उसकी ज़रूरत पे काम आएगा, उस पैसे की वापसी की उम्मीद ना करें। डॉक्यूमेंट्स को बहुत अच्छे से पढ़ पढ़ते लिखते हैं, कोई भी काम करते हैं तो उसमें ये अपना पूरा हंड्रेड परसेंट जो है वो देने का प्रयास करते हैं। अब इनके कार्यों की बात करें तो एक साथ में ये बहुत सारे कार्य भी कर सकते हैं, यानी इनको मल्टीटास्किंग भी कहा जाता है। अपने कार्य की कर्मठता, परि, जो परिश्रम है, मेहनत है, उससे बिल्कुल नहीं घबराते। एक जुझारू जज्बे के साथ ये अपने काम को करते हैं और जीवन में कहीं भी जो है अगर अटकते हैं तो दूसरे की सलाह लेने में भी ये बिल्कुल भी परहेज नहीं करते। इनके लिए जो करियर है वो जानते हैं कि डॉक्टर बन सकते हैं, बहुत अच्छे प्रबंधक यानी मैनेजमेंट में जो है इनका बहुत अच्छा रहता है, राजनीति में संभावना होती है, लॉयर, टीचर, साथ में कॉन्ट्रैक्टर, अगर हॉस्पिटैलिटी का जो है इनका बहुत अच्छा रोल रहता है, कपड़ों से संबंधित कार्य बहुत अच्छे से तरीके से कर पाते हैं, कॉस्मेटिक का, ज्वेलरी का, आभूषणों का, और साथ में ये गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अगर कोई कार्य करना चाहते हैं तो वो भी इनके लिए बहुत ही सूटेबल रहता है। अपने करियर में कभी-कभी ऐसे बदलाव ले आते हैं जी लोग जो है आश्चर्यचकित रह जाते हैं, हैरान हो जाते हैं इन्होंने कैसे पूरा किया है। अपने मन की बातों को, इच्छाओं को पूरा करने का प्रयास करते हैं और मेहनत के साथ अच्छा कमाते हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य साधारण ठीक रहता है। बाहर का खाने पीने के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं। अगर इस शौक़ को थोड़ा सा कम कर दे, एक लिमिट में ले आए तो फिर इनको दिक्कतें नहीं आती। इनको पेट से संबंधित, स्किन से संबंधित या फिर जो है अनिद्रा रोग इनको हो जाता है या फिर किसी बात को लेकर के इनको वहम की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो अगर ये अपने मन को मेडिटेट करते हैं तो बहुत सारी जो हम सुनते हैं बातें, यानी कहा जाता है कि हमारी आधी से ज़्यादा बीमारियाँ हमारे मन से होती है। तो ये माइंड, मन के घोड़े जो है सोते वक्त भी दौड़ाते रहते हैं, यानी इनका मन सोता, मतलब ये सोते कम है, अनिद्रा रोग के शिकार रहते हैं। तो क्या होता है कि मन जब रात को शांत नहीं होता तो दिन में जो है कई बार ये परेशान हो जाते हैं, उसकी वजह से इनको प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती है। तो अगर ये उस पर काबू पा लें तो बहुत ही बेहतर रहेगा और इनका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। शुभ दिनों की बात करें तो इनके लिए गुरुवार, शुक्रवार और सोमवार, मंगलवार बहुत शुभ दिन है। इन दोनों अपना कोई भी कार्य करते हैं, कोई एग्रीमेंट साइन करते हैं, कोई चीज़ लेनी है, कहीं पे कुछ किसी से अच्छी मीटिंग करनी है तो ये इन दिनों में कर सकते हैं। शुभ रंगों की बात करेंगे तो पीला, गुलाबी, हल्का नीला रंग जो है इनके लिए बहुत सुटेबल है। रत्नों की बात करें तो पुखराज रत्न, येलो रत्न, येलो रत्न या येलो टोपाज, टाइगर स्टोन ये जो है इनके लिए बहुत सुटेबल है। साथ ही अगर अंकों की बात कर ले तो अंक इनके लिए तीन, छः, नौ और बारह, जिनका जोड़ होता है तीन, छः और नौ और बारह, यानी तीन नंबर बारह भी हो गया, इक्कीस भी हो गया और थर्टी भी हो गया, ये नंबर इनको बहुत सूट करते हैं। उपाय क्या करना है बेहतरी के लिए, जहाँ पे कहीं पे कुछ ब्रेक लग रहा है या कोई काम नहीं बन रहा है या कहीं पे दिक्कत आ रही है और लगता है कि मैं अपने आप को फीलिंग कर रहा हूँ कि मेरे साथ ये डलनेस जा रही है, तो क्या करना है आपको उपाय, आपने गाय को गुड़ चना खिलाना है। गुड़ लगभग आप सवा किलो के करीब ले लो गुड़, और चना भी जो है आप ले लो सवा किलो के करीब, ढाई किलो आपने टोटल आप जो है थर्सडे के दिन खिलाए, बहुत लाभ होगा। गरीब असहाय व्यक्तियों की सेवा करें, उनको जो भी से-, सेवा करनी है, कपड़ों से पैसों से नहीं देना, कपड़े देने हैं, खाना देना है या उनको कोई यूटिलिटी की आप चीज़ें दे सकते हो। गायत्री मंत्र का जाप करना आपके जीवन के सारे रास्तों को खोलने के समान है। गायत्री मंत्र को आप 108 बार 108 दिन तक लगातार जाप करते रहें, बहुत लाभ होगा। साथ ही आप जो है एक छोटा सा आप जो है थर्सडे के दिन आपने छोटा सा उपाय करना है या काम करना है, आपने क्या करना है, थोड़ी सी हल्दी लेकर लगभग 100 ग्राम या सवा सौ ग्राम हल्दी लेकर के किसी नीडी व्यक्ति को आप दे दें जो उसको खाना बनाने में इस्तेमाल कर दे, तो बहुत ही लाभ होगा। इससे आपका भी जन्म मार्च के महीने में हुआ है और कुछ जानना चाहते हैं, साथ में साल के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट लिख सकते हैं, अपने सवाल पूछ सकते हैं। साथ ही आप वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।